आज हम लोग बना रहे हैं सबसे healthy dosa, जो है मूंग की दाल का डोसा, जो green moong dal होती है उसका डोसा हम बनाएँगे। तो चलिए फटाफट से रेसिपी देख लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे मूंग दाल एक कप मैंने रात भर भिगो दिया था, वो फूल के इतनी हो चुकी है। फिर हमें इसे ब्लेंड करना है। तो ये दाल मैंने मिक्सी जार में डाल देंगे, आधी आधी करके आप डाल सकते हो। तो उसके बाद उसमें हम डालेंगे कांदा, एक मैंने यहाँ पे कांदा डाला है, और थोड़ा अदरक का टुकड़ा, थोड़ी सी लहसुन, आप अपने हिसाब से लहसुन कम ज़्यादा कर सकते हो। और तीन मैंने यहाँ पे हरी मिर्ची डाली हुई है। और फिर उसके बाद हम डालेंगे पानी और उसे ग्राइंड कर देंगे, ब्लेंड कर देंगे। और फिर उसमें डालेंगे हम लोग हरा धनिया और थोड़ा सा नमक स्वाद अनुसार। और फिर उसे हम फाइन पेस्ट में पीस लेंगे। और फिर उसमें हम डालेंगे तीन स्पून चावल का आटा। इससे क्या होगा, इससे ये डोसा जो है वो हमारा Crispy बनेगा। बस उसके बाद थोड़ा सा हमें पानी डालना है, क्योंकि हमें जो dosa batter होता है उस कंसिस्टेंसी में इसको लाना है। तो जो हमने चावल का आटा डाला था उससे इसे बाइंडिंग आएगी, तो ये बहुत ही healthy बनता है और बच्चों के लिए तो बहुत अच्छा होता है। बच्चे टिफ़िन में, बच्चों के लिए टिफ़िन में क्या डालें ये हम लोग कंफ्यूज रहते हैं हमेशा स्कूल में, तो ये डाल के जाएं, खिलाएं उनको, बहुत healthy रहता है। तो चलिए बनाते हैं इसको डोसे को, तो देखते हैं ये कैसे बनता है। तो इसे पहले गैस बंद कर लेंगे, उसके बाद थोड़ा सा batter डाल के उसे फैलाते जाएंगे। अगर आप चालू गैस में ये करोगे तो ये डोसा नहीं बनेगा, क्योंकि इसका जो प्रोसेस है वो थोड़ा सा अलग है बाकी नॉर्मल डोसे से। देखिए पहले मैंने गैस बंद किया था, फिर ये batter डाल के फिर अब मैंने यहाँ पे गैस चालू कर लिया है। और फिर इसमें थोड़ा सा साइड से तेल डाल देंगे ताकि वो चिपकेगा नहीं नीचे और आसानी से निकल आएगा। ये देखिए मेरे को यहाँ पे दो या तीन मिनट हो चुके हैं, वो नीचे से भी पक चुका है और ये बड़ी आसानी से निकल जाता है। और जब भी आप ये प्रोसेस करो तो पहले हमें स्लो गैस पे पकाना है और फिर हमें थोड़ा सा गैस फास्ट कर लेना है। तो बस थोड़ा सा Oil लगाकर हम इसे प्रेस करते हुए पका लेंगे ताकि और भी Crispy बन जाए। तो बस देखिए हमारा जो मूंग दाल का डोसा है वो बनके तैयार है। बहुत ही healthy होता है और आप खा सकते हो, घर में बच्चों को खिला सकते हो और बहुत टेस्टी रहता है। आप इसे हरी चटनी के साथ या नारियल की चटनी के साथ भी खा सकते हो, एंजॉय कर सकते हो। मैंने यहाँ पे हरी चटनी बनाई है और उसे मैं हरी चटनी के साथ एंजॉय करूँगी। आप भी मुझे बताना कि मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी, और रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर लिया करो। Thank you. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.